Content writing mystery. Guys आज की जो टॉपिक होगा मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक होने वाला है कि कैसे आप लोग कंटेंट राइट कर सकते हो। गाइज वीडियो को कंप्लीटली वॉच करना, क्योंकि इस वीडियो के अंदर मैं आप लोग को बताऊंगा कि कैसे आप लोग कंटेंट राइट कर सकते हो, उसका मिस्ट्री क्या है, आप लोग कैसे वो जो मिस्ट्री रहता है, कैसे आप लोग कंटेंट राइट करना, कैसे आर्टिकल पोस्ट लिखना, कैसे कीवर्ड फाइंड करना, ये सब चीज़ें जो रहती हैं ना आप लोग के दिमाग के अंदर, और आप लोग कैसे रैंक नहीं कर पा रहे हो आप लोग गूगल के अंदर, वो सारी की सारी चीज़ें आप लोग को मैं बताऊंगा कि कैसे आप लोग कंटेंट राइट कर सकते हो, उसका मिस्ट्री हम लोग आज सॉल्व करने वाले हैं। गाइस वीडियो को कंप्लीटली वॉच करो, आप लोग को बहुत इन्फॉर्मेशन इस वीडियो के अंदर मिलने वाला है। गाइस वीडियो स्टार्ट करने से पहले थोड़ा सा रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करी तो जल्दी जाके चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस कर देना, क्योंकि हम लोग आपके लिए हर दिन एक जेन्युइन और इन्फॉर्मेटिव कंटेंट लेके आते रहते हैं। तो गाइस चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो गाइस सिंपल आज के हमारा जो टॉपिक रहा है ना कंटेंट राइटिंग मिस्ट्री। तो सिंपल कंटेंट राइटिंग एक ऐसी चीज़ है, अगर आप लोग कंटेंट राइटिंग अच्छी तरह से करते हो, अगर आप लोग लोगों को अट्रैक्ट करना चाह रहे हो, अगर आप लोग व्यूअर्स को अट्रैक्ट करना चाह रहे हो, तो कंटेंट राइटिंग आपके लिए एक बहुत महत्वपूर्ण चीज़ रहता है। अगर आप लोग एक बिगनर हो या ऑलरेडी आप लोग एक एडवांस लेवल पर काम कर रहे हो ना, तो आप लोग भी ये डेफिनेटली वीडियो देखना, क्योंकि इस वीडियो के अंदर आप लोग को ऐसी चीज़ मैं बताने वाला हूँ जिस चीज़ को यूज़ करके आप लोग डेफिनेटली एक अच्छी और क्वालिटी कंटेंट आप लोग ऐड कर सकते हो आप लोग की साइट के अंदर। और गाइज अगर आप लोग को पोस्ट को बूस्ट करना है या आप लोग को बहुत सारे ट्रैफिक चाहिए, तो ये कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आप लोग को नीड होती है। गाइज जो लोग को ज़रूरी है गाइज कम्प्लीटली वीडियो वॉच करना, क्योंकि इस वीडियो बहुत पावरफुल होने वाला है। तो कैसे यहाँ पे पहला चीज़ है कंटेंट राइटिंग मिस्ट्री, हम लोग आज इस वीडियो के अंदर वो मिस्ट्री को सॉल्व करने वाले हैं। तो सिंपल हम लोग चलते हैं नेक्स्ट पेज के अंदर। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो ब्लॉग कंटेंट कैसे लिखें। गाइस यही रहता है सभी लोगों का दिमाग के अंदर कि हम लोग ब्लॉग कंटेंट कैसे लिखें। बहुत सारे ऐसे बंदे होते हैं जो कि दूसरों की कंटेंट को लाके, कॉपीराइट कंटेंट को लाके वो क्या करते हैं, एकदम लाके पेस्ट कर देते हैं, कॉपी पेस्ट कर लेते हैं। और बहुत सारे लोग ऐसे रहते हैं कि वो कंटेंट को लाके, कॉपीराइट कंटेंट को लाके स्पिन कर देते हैं और स्पिन करने के बाद उसे आप लोग की साइट मतलब साइट के अंदर ऐड कर देते हैं। गाइस ये सारी चीज़ें गलत है। आप लोग अगर सच में इंटरेस्टेड हो ब्लॉगिंग के अंदर तो आप लोग को डेफिनेटली एक मतलब अच्छी क्वालिटी आप लोग को कंटेंट चाहिए, आप अच्छी क्वालिटी एक ब्लॉग पोस्ट चाहिए जिस ब्लॉग पोस्ट के अंदर ट्रैफिक आए। ओके, गूगल उस ब्लॉग पोस्ट को देखने के बाद ना हाँ लगे उसको कि ये कुछ काम की चीज़ है। ओके, तो उसके बाद गूगल आप लोग की साइट के अंदर ट्रैफिक भेजेगा। तो सिंपल आप लोग को क्या करना पड़ेगा, कैसे आप लोग ब्लॉग कंटेंट लिख सकते हो, आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप लोग को complete information देने वाला हूँ। गाइज complete information आप लोग को जा रहा है तो वीडियो को लाइक करो, अभी तक channel को सब्सक्राइब नहीं करी तो channel को जाके सब्सक्राइब भी कर देना। तो यहाँ पे हम लोग नेक्स्ट पेज के अंदर चलते हैं और यहाँ पे आप लोग देख सकते हो ब्लॉग कंटेंट कैसे लिखे। तो उसके अंदर मैंने आप लोग को चार पॉइंट यहाँ पे आपके सामने ऐड करी हुई है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो टॉपिक सर्च करो। गाइज यहीं से आप लोग सोच लो कि आप लोग कैसे कंटेंट को राइट कर सकते हो। यहाँ पे मिस्ट्री आप लोग के सामने है, मैं आप लोग को बताऊंगा कि क्या-क्या चीज़ें आप लोग को करना पड़ेगा। बट यहाँ पे आप लोग थोड़ी सी दिमाग लगा के यहाँ पे देख लो कि यहीं पे कुछ मिस्ट्री आपके सामने दिख रहा है। ओके, तो पहला चीज़ यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि टॉपिक को कैसे सर्च करें। ओके, मतलब टॉपिक सर्च करो, आप लोग आप लोग की खुद की टॉपिक को सर्च करो, जो आप लोग जानते हो, जिस चीज़ के बारे में आप लोग को पता है उसके बारे में आप लोग पहले ब्लॉग पोस्ट लिखो। ओके, तो पहले आप लोग आप लोग की जो भी टॉपिक के ऊपर आप लोग की नॉलेज है, जो भी टॉपिक के ऊपर आप लोग ब्लॉग पोस्ट लिखना चाहते हो ना, वो टॉपिक को पहले सर्च करो। गाइस टॉपिक सर्च करना कैसे, कीवर्ड सर्च करना, अगर वो वीडियो नहीं देखी है जाके आगे बटन पर वो वीडियो आप लोग को मिल जाएगी, जाके आप लोग चेकआउट कर सकते हो। मैं complete information दी है आप लोग कैसे कीवर्ड रिसर्च कर सकते हो। ओके, तो सिंपल पहला चीज़ हो गया आप लोग कैसे टॉपिक सर्च करोगी, मतलब टॉपिक सर्च करो आप लोग के लिए। और उसके बाद यहाँ पे नंबर टू पर है क्या क्या इंक्लूड की है दूसरों साइट के अंदर। ओके, दूसरे ने क्या क्या इंक्लूड किया है अपनी साइट के अंदर, उससे लिस्ट बनाओ। ओके, उसका लिस्ट बनाओ और लिस्ट बनाने के बाद उसे सॉर्ट आउट करो कि क्या क्या चीज़ दूसरों ने इंक्लूड करी है वही सेम टॉपिक के अंदर। ओके, यहाँ पे आप लोग देख सकते हो जो सेकंड पॉइंट है क्या क्या इंक्लूड की है बाकी ने, उसका लिस्ट बताओ। ओके, तो आप लोगों को क्या करना पड़ेगा, पेन पेपर लो, नहीं तो नोट पैड ले लो। वहाँ पे आप लोगों को क्या करना पड़ेगा, दूसरों ने क्या क्या लिखा है उसके बारे में आप लोग को सिंपल थोड़ी सी जानकारी चाहिए। तो सिंपल यहाँ पे आप लोग देख सकते हो मैंने एक टॉपिक को सर्च करा जिसका यहाँ पे टाइटल देख सकते हो डाइट, मतलब डायबिटिक डाइट यहाँ पे मैंने सर्च करा। ओके, तो सिंपल आप लोग क्या कर सकोगे, यहाँ पे जो पहली पेज के अंदर जितने भी आर्टिकल आप लोग को देखने को बेसिकली मिल रहे हैं ना, बस आप लोग को क्या करना पड़ेगा, ये एग्जाम्पल के लिए मैं बता रहा हूँ आप लोग को, आप लोग खुद की कीवर्ड सर्च करके ना आप लोग आके यहाँ पे पेस्ट करोगी और जो भी आर्टिकल पहली पेज का निकल के आ जाएगा ना, वो फाइव आर्टिकल को आप लोग को क्या करना पड़ेगा, ओपन कर लेना पड़ेगा। ओके, तो सिंपल आप लोग क्या करोगी, ये जो पांच आर्टिकल है ना, पहला की मतलब टॉप फाइव आर्टिकल आप लोग ले सकते हो, नहीं तो अगर आप लोग लेना चाहते हो और भी ले सकते हो। ओके, तो सिंपल मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, वो पोस्ट को ओपन कर रहा हूँ कि उस पोस्ट के अंदर क्या-क्या चीज़ें हैं जो कि मुझे एक नॉलेज दे देगा कि उसके अंदर ये है चीज़ें हैं, ये चीज़ें नहीं है। आप लोग को वो चीज़ आप लोग को सॉर्ट आउट करना पड़ेगा। ओके, तो बेसिकली यहाँ पे आप लोग देख सकते हो the sixteen best food to control diabetic. यहाँ पे आप लोग को सामने मतलब एक हेडिंग ओपन होके आ चुकी है। यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे देखने को बेसिकली मिलेगी। ये रही मतलब अच्छी चीज़ें आप लोग को बेसिकली यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। जो भी चीज़ें आप लोग को देखने को मिल रहा है ना, उसे simple sort out short list कर लो आप लोग की नोट पैड के अंदर। और जो भी चीज़ें यहाँ पे इंक्लूडेड है ना, आप लोग सारे के सारे जो होती है ना आर्टिकल के अंदर जाके उसे कंपेयर करो कि उसके अंदर क्या है, उसके अंदर क्या नहीं है, जाके कंपेयर करो। और देखो आप लोग को जो चीज़ पसंद आ रहा है, अगर वो उस चीज़ के अंदर आप लोग को जो भी चीज़ें मतलब पता है ना, अगर वो आर्टिकल के अंदर नहीं है ना, आप लोग सिंपल ऐड कर सकते हो। ओके, तो जैसे ऐड कर लोगे ना तो आप लोग को एक डेफिनेटली अच्छी मतलब मिल जाएगी, आप लोग की ब्लॉग पोस्ट को एक अच्छी चीज़ें मिल जाएगी, एक हेल्दी चीज़ें मिल जाएगी, जिसकी मदद से आप लोग रैंक करने के लिए मतलब एलिजिबल हो जाएगी, आप लोग की चांस बढ़ जाएगी, हाँ मैं रैंक कर सकता हूँ। ओके, तो सिंपल आप लोग आप लोग जो भी पांच साइट देख रहे हो ना, आप लोग की पहली पेज के अंदर जो भी पांच साइट है ना, तो सिंपल उसे ओपन कर लो और जो भी चीज़ें इंक्लूड किया गया है उस साइट के अंदर आप लोग उसे शॉर्ट लिस्ट कर लो, और जो कुछ इंक्लूड नहीं किया गया है ना तो सिंपल आप उसे इंक्लूड कर लो। अगर दूसरों को एनालिसिस करोगी तो आप लोग डेफिनेटली आगे जाओगी। आप लोग को जो कि मिल रहा है ना आर एफ समरस, उसमें यही चीज़ होती है कि आप लोग दूसरों की कंटेंट को रिसर्च करो, दूसरों को फॉलो करो कि वो लोग क्या कर रहे हैं, कहाँ से बैकलिंक ला रहे हैं, कहाँ से वो अच्छी चीज़ें इंक्लूड कर रहे हैं, कैसे वो इंक्लूड कर रहे हैं, वो चीज़ को मतलब फाइंड आउट करना एक बहुत एक डेफिनेटली एक अच्छी चीज़ होती है। अगर आप लोग वो चीज़ को फाइंड आउट कर लोगी तो आप लोग एक अच्छी क्वालिटी पोस्ट लिख सकोगी। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो हमारा जो थर्ड पॉइंट था, सारी की सारी डिटेल्स को कलेक्ट करना और अपनी खुद की वर्ड में लिखना। ओके, आप लोग नोटपैड में लिखो या नोट मतलब नोटबुक के अंदर लिख सकते हो। लिख के आप लोग पता करो कि कौन सी चीज़ें एक वेबसाइट पर नहीं है, कौन सी चीज़ें एक वेबसाइट पर है, और जो भी चीज़ें नहीं है आप लोग सारी की सारी एक कंप्लीट पैकेज आप लोग को क्रिएट करना पड़ेगा। और यहाँ पे फोर्थ पॉइंट है इमेज लगाओ फ्री रिसोर्सेज से। ओके, जहाँ से आप लोग को विदाउट कॉपीराइट इमेज मिल रहा है ना, आप लोग वो इमेज ऐड करो, ना कि दूसरों की इमेज आप लोग ऐड करोगे। ओके, आप लोग अगर खुद इमेज बना सकते हो तो बहुत बड़ी बात है, बहुत अच्छी चीज़ है। आप लोग सिंपल खुद की इमेज को ऐड कर लो। यहाँ पे नेक्स्ट पार्ट के अंदर आप लोग देख सकते हो आर्टिकल राइटिंग फॉर्मेट, आप लोग को कौन सी फॉर्मेट यूज़ करना पड़ेगा अगर आप लोग आर्टिकल राइट कर रहे हो तो। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो, उसे स्क्रीनशॉट लेके आप लोग पढ़ सकते हो। आप लोग को सिंपल हेडिंग चाहिए, बाइलाइन चाहिए, बॉडी चाहिए और कंक्लूजन चाहिए। और भी चीज़ें मैं आप लोग को बताऊंगा जाके आगे जाके जो भी हमारा वीडियो आएगा उसके अंदर मैं बताऊंगा और क्या-क्या चीज़ें आप लोग को ऐड करना पड़ेगा। बट सिंपल बेसिकली पहले अगर आप लोग एक ब्लॉग पोस्ट लिखना चाह रहे हो, अगर आप लोग एक बिगनर हो ना, तो ये चीज़ आप लोग बेसिकली फॉलो करो, क्योंकि इस वीडियो के अंदर मैं आप लोग को जो भी चीज़ें बता रहा हूँ ना, एक जेन्युइन चीज़ें बता रहा हूँ। आप लोग को ये नॉलेज आप लोग को और कहीं नहीं मिलेगा, आप लोग जाके चेकआउट कर सकते हो। गाइज हेडिंग के अंदर आप लोग को ये सारी चीज़ें ऐड करना पड़ेगा, लाइन के अंदर आप लोग को ये चीज़ें ऐड करना पड़ेगा, बॉडी के अंदर ये चीज़ें, और कंक्लूजन आप लोग को ऐड करना ही करना है। तो अगर आप लोग ये चीज़ को ऐड करते हो तो आप लोग एक मतलब कंप्लीट इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कर रहे हो गूगल को। ओके, अगर ये चीज़ है आप लोग की पोस्ट के अंदर तो आप लोग की चांस रहता है आप लोग आगे जाने के लिए। ओके, यहाँ पे आप लोग देख सकते हो, यहाँ पे क्वालिटी वर्सेस क्वांटिटी। अगर क्वालिटी की बात करें ना तो यहाँ पे आप लोग को मतलब क्वालिटी कंटेंट लोगों को चाहिए रहता है, ना कि बहुत ज़्यादा क्वांटिटी कंटेंट। अगर आप लोग कंप्लीट रिसर्च बनाओगी, उसके अंदर ए टू जेड चीज़ें लिखोगी, तो आप लोग की आर्टिकल बहुत जल्द रैंक करेगी, अच्छे से रैंक करेगी, टॉप पोजीशन पर आप लोग की आर्टिकल रह जाएगी। अगर आप लोग एक छोटी-छोटी आर्टिकल लिख ले हो ना, तो आप लोग की जो पोस्ट है ना बिल्कुल भी रैंक नहीं करेगा, क्योंकि आप लोग का डोमेन की अथॉरिटी के हिसाब से अगर आप लोग क्वालिटी चीज़ें नहीं प्रोवाइड करोगे गूगल को, तो गूगल कभी भी आप लोग की पोस्ट को रैंक बिल्कुल भी नहीं करेगा। अगर आप लोग का पोस्ट हाँ लोगों को अट्रैक्ट करेगी, लोगों अगर आप लोग की साइट के अंदर आते हैं, अगर उन लोगों को अच्छी लगती है आप लोग की साइट ना, तो क्या करेंगे वो आप लोग की सारी की सारी पोस्ट पढ़ेंगे, और, और जितना देर आप लोग की साइट के अंदर लोग आके पढ़ेंगे आप लोग की आर्टिकल ना, आप लोग की पोस्ट ना उतना तेज़ी से रैंक होने लगेगा। ओके, तो इसीलिए मैं बोला, बोल रहा हूँ आप लोग को, आप लोग क्वांटिटी इतना ज़्यादा क्वांटिटी मत करो, आप लोग क्वालिटी पोस्ट लिखो, जैसे कि लोगों को इन्फॉर्मेशन चाहिए, ना कि बहुत ज़्यादा लोगों के पास टाइम है वो आके आप लोग की आर्टिकल पढ़े। लोगों को बस पॉइंट टू पॉइंट चीज़ें चाहिए रहता है, बस उसे लिखो, पॉइंट टू पॉइंट चीज़ें लिखो बस आप लोग के आर्टिकल के अंदर और उसे छोड़ दो। और गूगल को लगेगी कि आप लोग अच्छी चीज़ें प्रोवाइड कर रहे हो, कंप्लीट पैकेज आप लोगों ने प्रोवाइड कर रहे हो, तो गूगल आप लोग की साइट को डेफिनेटली रैंक करेगा। और हम लोग नेक्स्ट पार्ट के अंदर आते हैं, बहुत सारे छोटे-छोटे आर्टिकल लिखने से अच्छी है आप एक कंप्लीट आर्टिकल लिख लो जिसके अंदर सारी की सारी चीज़ें आप लोग इंक्लूड कर दो। पांच आर्टिकल आप लोगों ने मतलब देखी हो, उसके अंदर कुछ चीज़ें नहीं है, क्या क्या चीज़ें आप लोग लगता है कि यहाँ पे इंक्लूड करा जा सकता है। ओके, और एक साइड के अंदर ये चीज़ें नहीं है, दो साइड के अंदर ये चीज़ें नहीं है, आप लोग मार्क करो और मार्क करने के बाद वो चीज़ें लाके आप लोग के साइट के अंदर ऐड करो ताकि आप लोग को एक अच्छी और कंप्लीट आर्टिकल मिले। ओके, और एक चीज़ यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कितने दिन पर लिखना चाहिए आप लोग को आर्टिकल। अगर आप लोग रेगुलरली लिख सकते हो तो डेफिनेटली एक बहुत अच्छी चीज़ है, आप लोग रेगुलरली लिखो। अगर आप लोग का साइट मतलब होती है न्यूज़ की साइट है ना, आप लोग को डेली लिखना पड़ेगा। अगर आप लोग का साइट कंटेंट बेस है ना, तो आप लोगों को एटलीस्ट वीक में एक बार तो लिखना ही पड़ेगा। ओके, आप लोग को बहुत सारे आर्टिकल लिखना, अगर आप लोग एक मंथ के अंदर बहुत सारे आर्टिकल लिख लेते हो ना और दूसरे मंथ के अंदर आप लोग बिल्कुल भी आर्टिकल नहीं लिखोगी तो ये अच्छी चीज़ नहीं रहेगी। तो आप लोग रेगुलरली कंटेंट अपलोड करते जाओ तो गूगल को लगेगा भी हाँ ये बंदा काम कर रहा है, ये ऑनलाइन है, ये मतलब वर्किंग मोड में है, ये साइट अच्छी वर्क भी कर रहा है, तो आप लोग की साइट को वो रैंक करा देगा गूगल। ओके, और इस तरह से आप लोग क्या कर सकते हो, आप लोग की साइट को एक कंप्लीट पैकेज आप मतलब ऐड कर सकते हो, आप लोग की साइट के अंदर एक कंप्लीट आर्टिकल ऐड कर सकते हो और आप लोग डेफिनेटली आप लोग को मतलब अच्छी खासी रिजल्ट भी मिलने वाला है। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हो हिंदी में कैसे आर्टिकल लिखे। ओके, अगर आप लोग चाहते हो कि हिंदी में आर्टिकल लिखना, क्योंकि अभी मतलब रिसर्च के अनुसार अगर आप लोग हिंदी में आर्टिकल लिख रहे हो ना, तो आप लोग की आर्टिकल मतलब अच्छे लगे, क्योंकि आप लोग का जो इंडिया के अंदर हिंदी बहुत ज़्यादा चल रहा है ना, अगर आप लोग इंडिया को टारगेट कर रहे हो ना, तो डेफिनेटली आप लोग हिंदी में आर्टिकल लिखो, जो कि बहुत सारे लोगों को ये मतलब आर्टिकल पता चल जाएगी कि इसके अंदर क्या है, लोगों को अच्छे भी लगेगी कि इस हिंदी आर्टिकल को पढ़ने के लिए। तो सिंपल आप लोग क्या कर सकते हो, ये जो लिंक है ना, आप उसे ले सकते हो और आप लोग हिंदी में आर्टिकल लिख सकते हो। ओके, लिंक को क्लिक करोगे ना तो आप लोग इस पेज के अंदर आ जाएगी। तो इस पेज के अंदर आप लोग खुद की हिंदी की आर्टिकल लिख सकोगी और जैसे ही लिख सकोगी आप लोग सिंपली यहाँ पे कॉपी पेस्ट कर दोगी, वहाँ पे जाके आपकी वर्ड की भी बन जाएगी, वो यूनिक आर्टिकल भी बन जाएगा और आप लोग को कोई भी कॉपीराइट वगैरह नहीं आएगा। ओके, तो आप लोग ये चीज़ को फॉलो करोगे तो आप लोग को डेफिनेटली अच्छी खासी रिजल्ट भी मिलने वाला है। ओके, इस गाइडलाइन यहाँ पे आप लोग देख सकते हो, दूसरों का इमेज मत यूज़ करो इनकेस कोई दूसरा उपाय नहीं है। ओके, तो उसको कांटेक्ट करो, जिसका इमेज है उसको कांटेक्ट करो और कांटेक्ट करने के बाद ना आप लोग वो इमेज को लेके आप लोग की साइट के अंदर ऐड करोगी और उसका लिंक आप लोग को यहाँ पे ऐड करना पड़ेगा और आप लोग को ये चीज़ करना पड़ेगा। और जैसे ही करोगी तो आप लोग को डेफिनेटली अच्छी खासी रिजल्ट मिलने वाला है। तो गाइज I hope आप लोग को ये complete information अच्छी लगी होगी। अगर कोई भी डाउट है, किस तरह की भी डाउट है, तो आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट कर सकते हो। हम लोग आपके लिए हर दिन एक जेन्युइन और इन्फॉर्मेटिव कंटेंट लेके आ रहे हैं और भी बहुत सारी चीज़ें हम लोग नेक्स्ट वीडियो के अंदर लाएंगे जिसको आप लोग यूज़ करके डेफिनेटली एक अच्छा खासा पोस्ट बना सकते हो। तो गाइज मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।